क्लास 2 वर्थ की रिजल्ट आने वाली है और आप टेंशन में हो आपको बहुत स्ट्रेस है कुछ दिनों बाद आपकी रिजल्ट आ जाएगी आप बहुत डड़े हुए हो क्या आपकी मार्क्स अच्छी आएगी या बुड़ी आएगी क्या आपने जितना सोचा है आपकी उत जाओंगा बहुत फीस देना पड़ेगा क्या होगा नहीं होगा मेरी जिन्देगी खत्म हो जाएगी अगर आप ऐसा सोचते हो तो यह पूरा वीडियो आपके लिए है मैं बस आपसे 5-6 मिनट का वक्त चाहता हूँ आप इस वीडियो का एंड तक देखो मैं आपको एक ऐस मैं अभी एक content creator हूँ full time content creator और मैं अभी अपने नजर में बहुत अच्छा कर रहा हूँ बट मैं आपको लेके चलता हूँ आज से कुछ साल पहले जो जब मैं अपने class 12 में था और मेरी class 12 की boards की score आने वाली थी मैं आज से कुछ साल पहले मुझे आज भी आथ है जब मैं मिनिमम मैं 97, 98, 99% तो score करूँगा यह मेरी expectations थी मैं पूने में था अपने दो दोस्तों के साथ हम लोग पूने गये थे हम लोग आटो में थे अचानक से call आता है भाया का और भाया बोलते है कि तुम्हारा 12 का result आ चुका है और तुम्हें score आया है ये और उस score को सुनकर मेरी भट गई मतलब मैंने उस score को सुनने के बाद जितना मेरा marks आया वो marks को जानने के बाद मैंने अपने बगल वाले मेरे friend को hug करा और मैं रोने लगा और मैं क्यों रोने लगा क्योंकि वो marks unexpected थे जितना मैंने सोचा था उतना मुझे नहीं आया था और वो मेरे life का बहुत depressing phase था मुझे आज भी याद है वो दिन जब मैं auto में था और मेरे pair हाथ काप रहे थे और मेरे दिमाग में भी यही ख्यालात आ रहे थे अब जब मैं वापस घर जाओंगा तो क्या जवाब दूँगा घरवालों को क्या बोलूँगा parents क्या बोलेंगे relatives क्या बोलेंगे दोस्त क्या marks थी बट उस time पर ये बात मुझे नहीं समझा रही थी क्योंकि मेरी expectation बहुत ही ज्यादा high थे शायद मैंने जितना score किया था actual में वो बहुत बच्चों का dream भी हो सकता है जो average student है बट मेरे लिए वो marks कते ही अच्छे नहीं थे उस time पर मुझे बहुत ही ज्यादा depressing feel हो रहा और पूने में मतलब किसी और reason के वज़े से गया था मैं अपने दोस्तों को बस इतना बोल रहा था मुझे भाई घर लेके चलो that's it मुझे घर जाना है मुझे घर जाना है मुझे घर जाना है मुझे घर जाना है और मैं जैसे तैसे करके घर आया और पूरे रास्ते भर पू जैसी colleges मेरी dream थी, to be very honest, मैं आपके सामने बरूटूबर बात करता हूँ, बट मेरा उस college में नहीं हुआ, मैं साउथ campus के किसी college में मेरा admission हुआ, मैंने उसमें पढ़ाई करी, एक साल, और वो पुरे एक साल, मैं बहुत depressed रहा, मेरे घर वाले मुझे push करते थे कि marks तुमारा जिनीनदा आ रही थी, यह हाला जोई थी मेरी, कोई बात नहीं, मैंने बहुत जीतोर महनत करी थी, मैं to be very honest, मैं एक average student था, अपने school life में, बट मैंने अपने 12th में जितनी महनत करी थी, मैंने 12th में पढ़ाई में उतनी महनत कभी नहीं करी थी, मैंने 12th में पुरी जान लग मतलब अभी 2021 से, तो मैं बस एक line बोलूँगा, thank God, अच्छा हुआ कि मुझे वो score नहीं आया, मैं बच गया, मैं बच गया उस भीड में जाने से, जिस भीड में लाखो लोग घुसे पड़े हैं, जो सिफ college जाते हैं, college के साथ बाद अपने दोस्तों के साथ गुमते हैं, अ बोलते हैं कि जब marks कम आती हैं, तब ही जब आपकी पूरी सारी रास्ते बंद हो चुके जाते हैं, क्योंकि मेरे नजर में सारे रास्ते बंद हो गए थे, तब मैंने अपनी passion को ढूणना स्टार्ट किया, मैंने सुचा कि चलो college तो अच्छा मिला नहीं, क्योंकि वो college जिस college उस college में match कर रही थी, तो मेरी हो गई, क्योंकि उस साल की cut-off थोड़ी कम गई थी, तो मेरी हो गई हो था, North Campus में, बट मैं आपको एक बात बताता हूँ, आज के टाइम पे, अगर शायद मैं उस college में गया होता, तो आपके सामने ना बैठा होता, आपके सामने bro to bro ना बात क कर रहा होता, आप मुझे इतना प्यार नहीं कर रहे होते हैं, जब मैंने अपने passion पे धियान दिया, जब मैंने सोचा कि मैंने सारे रास्ते बंद हो गए, पढ़ाई से तो मेरा भरोसा उड़ी है, उसके बात मैंने सोचा ना, life मैं कभी पढ़ाई नहीं करूँगा, अगर पढ़ाई करके, इतना पढ़ाई करके यह हालत होता है, तो मैं अपनी जो मेरी बचपन की passion थी, camera, मैंने theater plays करना है, camera मुझे बचपन से बहुत पसंद था, इसलिए मैं आज camera के सामने इतना comfortable हो के बात करता हूँ, और मैं आपको एक short short बताता हूँ, कि बहुत सारे लोगे camera के सामने hesitate करते हैं, मैं कभी नहीं करता हूँ, हाँ, video making बहुत अच्छी नहीं हो सकती है, बट मेरे अंदर hesitation नहीं थी camera के सामने, उसको मैंने grow किया, अच्छा किया, theater play किये, बहुत सारी चीज़े करी, और आज मैं इस मुकाम में हूँ, कि मेरे college के जो लोग, जितने students है, ज मैंने मतलब source लिया था ना कि अब इतना depressing सा scene है मेरे life में, इतना कुछ हो चुका है, तो मुझे कुछ और ही करना है, मैंने उस पर ध्यान दिया, और आज मैं आपको बताता हूँ, आज मेरी channel, to be very honest, मैं YouTube analytics देखता हूँ, जैसी मेरी content है, जिस zone में, career guidance को लेके, motivational को लेके, म मैं कभी नहीं रुकूंगा अपने life में, आज मेरे उपर लोग portraits बनाते है, मेरे उपर sketch बनाते है, मेरे से मिलने के लिए लोग पागल है, और मैं भी उन लोग उसे मिलने के लिए बहुत excited हूँ, मतलब मेरे fans create होना start हो गया है, वो जो चीज जो वो dreams होसता था मैं, कि fans आएंगे और जब live आओंगा ता अच्छे चीजे वगेरा, अच्छे चीजे कमेंट्स प्यारे, ऐसी ऐसी चीजे कि sir I am your big fan, मतलब कौन बोलेगा मेरे तरीके content creator को big fan, जातर लोग सिर्फ college की query करने आते हैं, लेकि मेरे love you वारे comment आते हैं, मुझे बोलते बोलो मुझे कितना प्यार करते, they want to hug me, तो कहीं ना कहीं, मेरी जो किस्मत थी, वो मेरी इसलिए चमकी, क्योंकि मैंने अपनी passion पर ध्यान दिया, तो आप लोके लिए बस इतना बोलूँगा कि आपकी result आने वाली है, और result को लेके, please अगर आपको अच्छा college मिलता है, तो it's well and good, बहुत अच् आपको बस एक जड़िया दे सकती है, बट college आपकी जिंदगी में कुछ नहीं खाट सकती है, मेरी बात मानो, चाहे आप इंडिया के बड़े से बड़े college में चले जाओ, आपको निकलना है, आप कितने बड़े college में चले जाओ, अगर आपके friend circle खड़ाब होंगे, आप पढ सिर्फ college के बड़े सेमेस्टर के exam दोंगे, बाके time दोस्तों के साथ खुमोगे, आप जिंदगी में कुछ नहीं खार पाओगे, आप एक placement तक नहीं ले पाओगे, 25,000 की भी, नहीं ले पाओगे, तो इस बात पर ध्यान दो, I know, बहुत अच्छा होता है, marks बहुत जरूरी ह होता है, starting phase में थोड़ा depressing लगेगा, अगर आपकी मांग खराब आई, सोचोगे कि घर वाले बोलेंगे, सुनाएंगे, ताना मारेंगे, I know, it's happened, okay, it happens, but still, at the same time, यह matter नहीं करता है, matter करता है, आप अपने passion के ध्यान देते हो, अगर आपको UPSC भी निकालना है ना, आप घर अभी बैटके, study IQ जैसे YouTube चैनल की मदद ले लेके, खुद की knowledge को बढ़ा सकते हो, अभी से preparation कर सकते हो, आपको किसी competitive exam को निकालना है, आपकी वो passion आपको जुनून है, आप अपने आपको अफसर बनते हो, देखना चाते हो, आप अभी से त्यारी कर सकते हो, आप college में ना ज चाहिए, आप घर बैटे-बैटे business कर सकते हो, घर बैटे-बैटे-बैटे लाकों कमा सकते हो, आपके अंदर वो करे जोना चाहिए, आपको कोई भी spoon feeding नहीं करेगा, आपके पास कुछ भी लाके नहीं दिया जाएगा, कि ये लो भाईया, मैं आपको सारे tips नहीं बता सकता ह हूँ, कि ऐसे पैसे कमा जाते है, आपको अपनी दिमाग लगानी पड़ेगी, मैं आपको सिर्फ guide दितर सकता हूँ, as a mentor, as a brother, मैंने आपके सामने बहुत honest बाते करी ये, बहुत जादा, शायद आप ये बाते अपने parents के सामने ना कर पा और आप parents भी आपको ना बोल पा है तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा हो सके, share करो, अपने दोस्तों के साथ, अपने वैसे लोग के साथ, जो शायद tension में है कही न रहे, उन्हें relief मिलेगा, और ये time पे इस तरी के content बहुत सरूरी था, news and updates पे बहुत लोग बात करते हैं, जो अंदर की बात है, वो कोई नहीं बताता है, and being a bro, मैंने ये बात उठाया है, that's it, क्योंकि मैं आप भी cage का बंद हूँ, सिर्फ आप cage का, एक दो साल की फर्क हो सकती, मुझे पता है, मुझे आगे life में क्या करना है, मैं वो चीज उखाड लोगा, और उसकी मदद में आप ही लोग से लोगा, आप इसे मिलोगे, कुछ दिन बात जब आपके college खुलेगी, मेरे से बात है करना, मैं भी आप ही cage का हूँ, तो मैंने भी ऐसे ही grow किया है, तो आप भी कर सकतो, मैंने भी घर बैटे बैटे दिमाग लगा के मेहनत करके, कैमरा के सामने बोल बोल के मेहनत करके निकाला है, तो आप भी कुछ ना कुछ करके उखाड सकतो, life में बड़ा से बड़ा चीज, okay, thank you for watching this video, I love you guys, bye bye